नमस्कार मैं हुआ बिजेश और आप देख रहे हैं ABV Entertainment दोस्तों Big Boss 17 की कंटेस्टेंट अंकिता लोखंडे की मा वंदरान लोखंडे और उनकी सास रंजना हाली में Family Week के दवरान घर में आई अपने बच्चों से मिलकर दोनों मा काफी इमोशनल हो गई लेकिन फिर बाद में उन्होंने तसली से बैटकर अंकिता और विकी को गाइड किया अंकिता लोखंडे की सास रंजना ने घर के भीतर और घर के बाहर आकर भी कई ऐसे बायान दिये जो चर्चा का विसे बन गए हैं चलिए जानते हैं कि अंकिता लोखंडे की सास द्वरा दिये गए पांच ऐसे बायान के बारे में जो Talk of the Town बन गए सास की मर्जी से नहीं हुई थी शादी अंकिता लोखंडे की सास रंजना बेबाग बोलने के लिए जाने जाती हैं इंकी विला के साथ बातचित में उन्होंने कहा हम लोग तो शादी के सपोर्ट में नहीं थे अब वो निभाने को तयार है हमको कुछ लेना देना नहीं है इतना सब देख रहे हैं लेकिन हम लोग उसको कुछ नहीं बोल रहे हैं वो आएगा खुद अपने गिरियस्ति सुधारेगा बिगाड़ा उसी नहीं है तो खुद सुधारेगा भी और हमें विश्वास है कि विकी सब कुछ ठीक कर देगा सिमपहती के लिए सुषांद का नाम विक बॉस 17 में अंकिता लोखंडे ने एक दो बार नहीं बलकि कई बार सुषांद सिंग राजपूत का नाम लिया किसी ने इसे पॉजिटी लिया तो किसी ने कहा कि वो पॉब्लिसिटी के लिए अपने एक्स बॉइफरेंड का नाम ले रही है अंकिता के सास ने एबीपी नियूज के साथ बाचित में कहा साहनुगूती जतार ये लगता है अपने लिये सुसान सिंग राजपूत को क्या पड़ा वो तो चला भी गया वो था तभी बटोर के लेके चला गया कितने अच्छे अच्छे काम किया उसने पती को चपल मारी तो क्या कहा पती को चपल मार दो तकिया मार दो फेक दो उसे ये क्या बात है वो लड़ने के लिए हमेशा तयार है जिस इंट्रिवू में विकी की मा ने अपने बेटी की तारीफ की थी उसी इंट्रिवू में अपनी बहु की बुराई भी कर दी अंकिता लोखंडे की सास ने कहा अंकिता को ये बोलना कि तुम अपने शब्दों को सुधारो पती की इज़्यत करना सीखो तुम किस परिवार में हो किस लड़के से तुमारी शादी हुई है ये मत भूल जाओ लेकिन वो सब भूला कर खली लड़ने को तयार खड़ी रती है विकी की मा इस बात पर है नाराद विकी जेन का एक वीडियो पिछले दिनों वाइरल हुआ था जिसमें देखने से ऐसा लग रहा था कि अंकिता लोखंडे ने अपने पती को थपड़ मारा है विकी की मा रंजना ने इंडिया टूडे के साथ बाचित में कहा मैंने अबात अंकिता के सामने उठाई थी और उसने कहा कि विकी उसे वक्त नहीं देता है तब मैंने उससे कहा कि तुम उसे पूरे वक्त इरिटेट करती रहोगी उसे खुद से दूर धकलती रहोगी जो जाहिर तोर पर है और तुम्हारे पास नहीं रहेगा वो मस्तिकोर लड़का है और खुश्विसाज लोगों के साथ वक्त विताना पसंद करता है आपका इसे शोरी पर का कहना है कॉमेंट कर हमें जरूर बताएं